अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ फूले फूले मज़ेदार से भटूरों की रेसिपी। बहुत इजी तरीके से मैं आपको बताने जा रही हूँ ये, और अगर आप सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे ना तो ये परफेक्टली बिल्कुल बाज़ार जैसे bhature बन के तैयार हो जाएंगे। छोलों की रेसिपी मैं कई बार आपके साथ चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, तो ये मज़ेदार सी रेसिपी देख लेते हैं। पसंद आए तो उसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए, मैंने यहाँ ले रखी है आधा किलो के करीब मैदा और इसके अंदर हम डाल देंगे सूजी। सूजी जाएगी तकरीबन आधा कप के करीब जाएगी। वज़न में बताऊँ तो हंड्रेड ग्राम्स के करीब सूजी होगी। और मैदा को अगर कप से नापेंगे आप तो ये चार कप के करीब मैदा होगी। अब इसमें डालेंगे नमक, एक टीस्पून इसमें नमक जाएगा और एक चम्मच के करीब ही इसमें शक्कर जाएगी और इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर जाएगा। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इसमें one four teaspoon baking soda add कर लीजिएगा। अब इन सारी सूखी चीज़ों को पहले एक स्पून की हेल्प से ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक और शक्कर मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसके बाद इसमें डाल देंगे दही। दही देखिए ये है आधा कप के करीब। रूम टेम्परेचर पे दही लीजिएगा और चम्मच में आपको जो नॉर्मल खाने वाला चम्मच होता है टेबल स्पून वो दिखा रही हूँ, तो ये तकरीबन तीन टेबल स्पून भर के दही है। अच्छा, ये गाढ़ा वाला दही है, पतला दही है तो आधा चम्मच और आप एक्स्ट्रा यूज़ कर लीजिएगा। साथ में डालेंगे इसमें तेल, तो दो टेबल स्पून इसके अंदर तेल जाएगा। नॉर्मल ऑयल जो होता है जो हम लोग खाने में यूज़ करते हैं रिफाइंड ऑयल, वो डाला है। अब इन सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेंगे ताकि दही में जितना भी पानी है वो पहले मैदा में अच्छे से मिक्स हो जाए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ना कि गाढ़ा दही नहीं होता है, पतला दही होता है, उसमें पानी ज़्यादा होता है, तो उस हिसाब से इसको गूंदने में पानी थोड़ा कम लगेगा। अब ये दही वगैरह मैदा में अच्छे से मिक्स हो गया, तो हल्के गुनगुने पानी के साथ आपने इस मैदा को गूंदना है। तो बहुत ज़्यादा पानी यूज़ नहीं होगा, तो इसका जो है हमने मीडियम आटा ही लगा के तैयार करना है, ना बहुत ज़्यादा सख्त और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो देखिए इस तरीके से आटा अच्छे से चिकना हो गया है। इसको आपने पाँच से सात मिनट अच्छे से गूंदना है ताकि इसके अंदर लचक पैदा हो जाए। अब आटे के ऊपर तकरीबन एक टीस्पून के करीब तेल डाल के इस पर लगा देंगे अच्छे से ताकि आटा ऊपर से सूखे नहीं, और इसको ढक के रखेंगे, रेस्ट करने देंगे इसको तकरीबन बीस मिनट के लिए। और बीस मिनट बाद आप देखेंगे ना कि मैदा थोड़ी सी लूज़ हो गई है, थोड़ी सॉफ्ट ज़्यादा हो गई है। तो इसको एक बार और थोड़ा सा गूंद लेंगे ताकि जो नमक वगैरह शक्कर का दाना घुलता है ना वो मैदा में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको जो है आ, मैंने अच्छे से गूंद लिया है। एक से दो मिनट इसको गूंदना है, बहुत ज़्यादा गूंदने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके हम पेड़े तोड़ लेंगे। तो तकरीबन इससे जो है ना आठ से दस आप bhature बना सकते हैं इतने उस आटे में। ये मैं जो bhature का साइज़ रख रही हूँ ना, तो ये पेड़ा जो बना रही हूँ ये, तो ये हंड्रेड ग्राम्स के करीब ये आटे की लोई मैंने तैयार करी है। तो सारे पेड़े मैंने तोड़ लिए, इसको प्लेट में एक रख दिया है मैंने और इसको मैं थोड़ा सा तेल लगा दूँगी ताकि मैदा सूखे नहीं जैसे जैसे हम bhature बनाते जाएंगे ना। और इसको कवर करके रख दीजिए और दोबारा से इसको हमने रेस्ट देना है दस मिनट के लिए। तो इस तरीके से दोबारा से जो मैदा गूंदने से जो टाइटनेस आती है उसके अंदर, वो फिर से मैदा जो है लूज़ हो जाएगी, तो इसको बेलने में आसानी रहेगी। और दस मिनट गुजर जाने के बाद आप ये देखिए मैदा दोबारा से देखिए थोड़ी सी लचीली सी हो गई है। अब इसके bhature बनाने का टाइम आ चुका है। तो ट्रे को साइड में रख देंगे और काउंटर टॉप पे हल्का सा तेल लगा लेंगे पेड़े के ऊपर। इस पर सूखा आटा लगा के बेलने की ज़रूरत नहीं है।
आप सूखा आटा लगा के इसको बेल सकते हैं, लेकिन जब आप तलेंगे ना तो वो तेल थोड़ा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि सूखा आटा तेल में गिरेगा तो वो उससे आपका तेल ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हल्का सा तेल लगा के आप bhatura बना लीजिए। बहुत ज़्यादा पतला भी मत रखिएगा और ज़्यादा मोटा भी मत रखिएगा। नॉर्मल जो हम लोग जिस तरीके से पराठे बनाते हैं ना, हल्का मोटा, बस वैसे ही आपने इसको बेलना है। अच्छा, मैं आपको तेल दिखा देती हूँ। तेल आपने इतना गर्म करना है कि आप इसके अंदर थोड़ा सा जब आटा डालें ना, वो फ़ौरन ही तेल के ऊपर आना चाहिए। इसका मतलब है कि तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। bhature आपने सेकने हैं, इसको तलना है हाई फ्लेम के ऊपर। हल्के हाथ से bhature को तेल में इसको फिसला दीजिए और कोई भी छेदों वाला चम्मच, कोई भी फ्लैट चम्मच आप ले लें। उससे पहले आप कुछ सेकंड के लिए bhature को जो है ना तेल में दबाइए उसको, और उसके बाद इसी चम्मच की हेल्प से जो तेल जो है ना वो bhature के ऊपर डालिए। तेल जैसे ही bhature के ऊपर आप डालना शुरू करेंगे ना, bhatura फ़ौरन ही फूल जाएगा। और उसके बाद इसको कुछ सेकंड नीचे एक तरफ से पकने के बाद इसकी साइड चेंज कर दीजिए। बहुत जल्दी bhature बन के तैयार हो जाते हैं। तो अगर आपके पास दो लोग हैं ना हेल्प करने के लिए, एक बेले और एक निकाले तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है। जितनी देर में एक bhatura बेला जाता है, इतनी ही देर में एक bhatura जो है सिक भी जाता है। तो ये देखिए खूबसूरत सा गोल मटोल सा bhatura बन के तैयार हो चुका है। अच्छा, अगर आप बिगनर हैं और bhature बनाना नए नए शुरू कराएं तो इतना ध्यान रखिएगा, दो से तीन bhature तलने के बाद आप गैस को थोड़ा मीडियम कर दीजिएगा, क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो उससे आप जैसे ही bhatura डालेंगे ना वो एकदम से जलने जैसा लगता है, इसका कलर बहुत डार्क हो जाता है। तो दो तीन bhature तल लीजिए, उसके बाद गैस को हल्का कर लीजिए कुछ सेकंड्स के लिए, लेकिन जब bhatura डालें तो दोबारा उसको जो है गैस को हाई कर लीजिएगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो और रेसिपी पसंद आई होगी और सारी चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ गई होंगी। तो इसको ट्राई कीजिएगा और इसका फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके zaika mazedaar को ज़रूर सपोर्ट करें।